हेलो जी, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ और स्वागत करती हूँ आप सभी लोगों का अपने S.k vlogger में। तो ये सुबह सुबह किचन में आ गई हूँ और बाहर का मौसम आप लोग को दिखा दी हूँ कि एकदम बदरी टाइप का है, बारिश जैसा, क्योंकि ठंडी बहुत ज़्यादा है यहाँ पे। आ, मतलब यूपी में जहाँ पे हम लोग रहते हैं, गाजीपुर ज़िले में, यहाँ पे ठंडी बहुत ज़्यादा थी। और ये सुबह सुबह आ गई हूँ मैं, आलू गोभी की सब्ज़ी काट रही हूँ, भुजिया बनाऊँगी आज और दाल चावल जो भी मतलब बनाऊँगी आगे मैं वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो देखिए ये नया आलू है तो इसको ज़्यादा छिलका इसका उतारना नहीं पड़ता है क्योंकि इसका छिलका जो है बहुत ही पतला होता है, तो छिलके के साथ भी इसको काटा जा सकता है, लेकिन मैं थोड़ा-थोड़ा छिल दे रही हूँ क्योंकि बच्चे नहीं खाते हैं, हम लोग को तो नहीं कोई इतना फ़र्क पड़ता है, लेकिन बच्चों को अच्छा नहीं लगता है, इसलिए ऊपर से थोड़ा-थोड़ा सा बस थोड़ा-थोड़ा सा छील देने पे ये एकदम क्लीन हो जाता है। क्योंकि आलू जब आता है ख़रीद के तो मैं इसको धो के ही और और थोड़ा सा ड्राई करके, जैसे कि जाली वाले कोई भी बर्तन में इसको धो के रख दे तो पानी जो है अपने आप ही थोड़ी देर में ख़त्म हो जाता है उसका, मतलब कि इतना तो हो जाता है कि इसको अपने जाली वाले टोकरी वगैरह में रखा जा सके। तो इसीलिए चलिए अब आलूओं पे बहुत ज़्यादा अपडेट दे दी हूँ मैं, तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। कोई कोई बात क्या है निकलता है लेकिन बहुत दूर तक चला जाता है। तो चलिए जी, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार मेरे ब्लॉग को देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि नोटिफिकेशन आप लोग को मिलता रहे। और हाँ देखिए अब ये जो सब्ज़ी है अब कट ही चला है, बहुत ज़्यादा नहीं काटना है सब्ज़ी क्योंकि चार जन की फैमिली है तो बहुत इतना कोई एक्स्ट्रा सब्ज़ी तो नहीं चाहिए होता है। और ये देखिए काट ली हूँ तो अब इसको धो भी दूँगी। और भुजिया थोड़ा ये एक्स्ट्रा दिख रहा है आप लोग को चार जने के हिसाब से, क्योंकि ये भुजिया है अगर ये भुने तो बहुत कम हो जाता है, जैसे इतना ज़्यादा नहीं रहेगा जितना ये दिख रहा है। और ग्रेवी वाली अगर सब्ज़ी हो तो थोड़ा भी काटे तो क्योंकि ग्रेवी मसाले सब पड़ते हैं तो वो थोड़ा सा बढ़ जाता है जो सब्ज़ी की क्वांटिटी है, तो इसलिए वो थोड़ा कम काटें और इसको थोड़ा ज़्यादा काटें भुजिया को, और मसाले वाले सब्ज़ी को कम काटें। और ये तेल डाली हूँ, तेल डाल के मेथी डाल दी हूँ और फिर जो सब्ज़ी काटी थी वो डाल दी हूँ। और फिर इसमें नमक जाएगा, हल्दी पाउडर, मिर्चा पाउडर। और जब ये भुन जाए तब फिर इसमें थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर और भुना हुआ जीरा पाउडर डालें और ये टेस्ट बहुत बहुत अच्छा आता है और मैं डिटेल में बता दी हूँ। और ये जब सब्ज़ी में डालती हूँ उसी वक्त जितने मसाले हैं वो डाल के, और सिर्फ एक ही काम होता है इसको कम आंच पे और भुनना, ढक ढक करके इसको ढक्कन से ढक दें और एकदम कम आंच पे इसको भूनते रहें और बहुत अच्छी सी सब्ज़ी ये भुजिया तैयार होती है। मुझे मैं बताती हूँ, बहुत बार पहले भी ब्लॉग में बता चुकी हूँ कि मैं बहुत ऐसे गोभी भून के नहीं निकालती, ऐसे आलू भून के नहीं निकालती। मैं शॉर्टकट वाले खाना बनाना पसंद करती हूँ, मुझे अच्छा लगता है वैसे। मैं बहुत देर तक एक काम को, कोई भी वो काम रहे, नहीं कर सकती हूँ, क्योंकि मैं बहुत जल्दी मैं घबरा जाती हूँ। मुझे लगता है क्योंकि मुझे और भी बहुत सारे काम दिखने लगते हैं, ये भी एक वजह है कि मैं आ, सोचती हूँ खाना जो है वो शॉर्टकट में बनाऊँ। और फिर क्या होता है कि अगर ये फटाफट खाने बन जाए ना, फिर वो हमको भारी भी नहीं लगता है कि बहुत काम पड़ा है, बहुत खाने बनाने हैं और मेरा खाना बनता भी बहुत जल्दी है। और मैं खाने का पूरा थाली भी आप लोग के साथ हमेशा शेयर करती हूँ। ऐसा नहीं है कि बस दाल चावल और एक सब्ज़ी बना के मैं हट जाती हूँ, बहुत सारी चीज़ बना देती हूँ मैं तो। तो इसीलिए मैं थोड़ा फटाफट वाला खाना बनाना पसंद करती हूँ। एक खाने, जो ये भुजिया, इसको भी बहुत लोग होंगे जो अपने तरीके से बनाते होंगे, जैसे कि गोभी भून के निकाल लिए, आलू भून के निकाल लिए, उसके बाद इसको फिर मिला करके फिर भूनते हैं। तो मैं वो प्रोसेस से थोड़ा सा दूर रहना चाहती हूँ। मुझे ऐसे ही अच्छा लगता है। और ये तेल है सरसों का, जो ये बॉटल में ख़त्म हो गया था, तो मैं इसको ऐसे ही फिल करती हूँ, ग्लास में निकाल के, और फिर इसको आसानी से भर लेती हूँ। और ये मतलब इतना गिरता नहीं है। और ये बॉटल जो थोड़ा बहुत अगल बगल तेल लग गया है उसको क्लीन कर ली हूँ। और देखिए ज़मीन पे बिल्कुल भी तेल नहीं लगा है, क्योंकि मुझे आदत है ऐसे में भरना पसंद करती हूँ और मुझे अच्छा लगता है ऐसे ही। मुझे कोई ऐसे इसका जो आता है ना कुप्पी, उसको बोलते हैं हम लोग, पता नहीं आप लोग क्या बोलते हैं, वो मैं नहीं रखती हूँ। तो ये देखिए, और ये ग्लास में एक्स्ट्रा मैं निकाल के रख लूँगी ताकि एक दो तीन दिन मतलब ये सब्ज़ी इससे भी बन जाए, क्योंकि तेल का ये ग्लास हो ही चुका है, इसलिए इसको निकाल के रख लूँगी और पोंछ लूँगी, नहीं तो ज़मीन पे तेल थोड़ा थोड़ा लगता रहेगा। और डब्बे को भी पोंछ दूँगी। तो ये छोटे छोटे टिप अगर हम यूज करें तो फिर किचन इतना गंदा हमारा नहीं जल्दी होता है। और ये चाय बन रहा है मेरा और मेरे हस्बैंड का। तो चाय बनाते बनाते आप लोग जानते हैं कि मैं जब खाना बनाती हूँ तो चाय, नाश्ता, खाना सब साथ में ही तैयार करती हूँ कि ताकि बार बार मुझे किचन का काम ना करना पड़े। और ये देखिए जो भुजिया है ये बीच बीच में मैं चलाती रह रही हूँ। तो चाय भी बनने वाला है। और आज नाश्ते में बस ब्रेड मैं सेकूँगी मक्खन लगा के, क्योंकि आज कुछ हैवी खाने का मन नहीं था। और ये देखिए भुजिया जो है वो भुनना स्टार्ट हो गया है और सिर्फ कम आंच पे इसको भुनना है, कोई इसमें टेक्निक नहीं है, कोई इसमें कलाकारी नहीं करना है। और ये ब्राउन ब्रेड है तो कम आंच पे इसको ऐसे ही, मैं कोई भी चीज़ को कम आंच पे बनाना ज़्यादा पसंद करती हूँ, इससे गैस की भी बचत होती है और जो वो मतलब कुछ भी हो वो अच्छे से बन के तैयार होता है। देखिए एकदम जो मीडियम है इसका, मीडियम नहीं एकदम कम ही है। और इसमें मैं चाय छान ली हूँ। और ये केतली है जो छोटा सा मैं मंगाई थी, क्योंकि आजकल चाय जो है बहुत जल्दी ठंडा हो जाता है।
और ज़्यादा चाय का ज़रूरत नहीं है कि बड़ा केतली में मंगाऊँ, बड़ा रखी हूँ लेकिन मुझे ज़रूरत नहीं पड़ता है उसका। और ये देखिए भुजिया जो है भुन गया है तो बस काली मिर्च पाउडर और जीरा डाल दी हूँ इसमें। और बस ये एकदम भून के तैयार हो गया है, अब इसको बस निकालना है मुझे। तो बस क्योंकि ये लोहे की कढ़ाई में बनाई हूँ मैं, और लोहे की कढ़ाई में कहते हैं कि खाना बनाने के बाद उसमें छोड़ना नहीं चाहिए, नहीं तो फिर वो बहुत काला हो जाता है। इसलिए ये देखिए एकदम जैसा आपका स्टील या एल्यूमिनियम की कढ़ाई में बनता है भुजिया, एकदम वैसा ही बना है, बिल्कुल भी काला नहीं है। लेकिन अगर इसमें छोड़ देंगे तो ज़रूर काला हो जाएगा। और ये ब्रेड जो है वो सिक गया है, देखिए एकदम क्रिस्पी सा ब्राउन ब्रेड सिका है। और ये रहा हमारा चाय। तो बहुत देर तक मैं चाय को भी खौलाती हूँ और बड़ा अच्छा चाय <laughs> अदरक वाला मैं बनाती हूँ चाय और आ, मतलब अदरक काली मिर्च वगैरह डाल के चाय बनाती हूँ। तो अगर किसी का पीने का मन हो तो मेरे घर पे ज़रूर आए। <laughs> तो चलिए जी, ये रहा आज का हमारा चाय और ब्रेड मक्खन। और ये है आ, मतलब जो पनीर टिक्का मैं बनाती हूँ उसका प्रिपरेशन कर रही हूँ, क्योंकि ये तुरंत तो इसको तैयार करके नहीं इसको मैं सेकूँगी, इसको अभी तैयार करके और फ्रिज में मैं रख दूँगी। तो जो अदरक, मिर्चा, लहसुन, जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर और दही का पेस्ट वो डाली हूँ स्टार्टिंग में, हरा धनिया का जो चटनी डाली थी, और उसके बाद गरम मसाला, टिक्का मसाला, लाल मिर्चा पाउडर और नमक और कॉर्नफ्लोर डाल करके और फिर इसका मैरिनेशन कर रही हूँ मैं। क्लियर मेरा एक बार और सुन लीजिएगा, जो अगर कोई इसको ट्राई करना चाह रहा होगा तो। तो मैं इसमें सब कुछ बोल दी हूँ क्या क्या इसमें डाली हूँ। और अगर आप लोग को ना समझ में आए तो मुझे ज़रूर कमेंट करें, तो मैं डिटेल में एक एक चीज़ आप लोग को दिखाऊँगी कि क्या क्या मैं इसमें डाली हूँ। और इसको ऐसे ही मैं करके फ्रिज में रख दूँगी और दूसरे दिन जब इसको आ, सेक के सर्व करूँगी। और बस यही छोटा सा एक ब्लॉग था हमारा। ये देखिए बाहर का मौसम कैसा हो गया है, एकदम बदरी क्लाउड वाला जो मौसम कहा जाता है, और ठंडी एकदम भयंकर वाली ठंडी है। तो बस ये एक छोटा सा ब्लॉग था, उम्मीद करती हूँ कि आप लोग को अच्छा लगेगा, और अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए जी मिलते हैं।